इसी तरह से ही आपको ये भिंडी की सब्ज़ी बना के तैयार करनी है। तो देख सकते हैं आप कितनी खिली खिली और बहुत ज़्यादा अच्छी भिंडी की सब्ज़ी बन के तैयार हो चुकी है। हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज मैं आपको भिंडी की बिल्कुल अलग तरीके से लेकिन बहुत ही ज़्यादा अच्छी सब्ज़ी बताऊंगी। इस तरह से आपको ये भिंडी कट करनी है और मैंने दो प्याज लिए हैं, वो भी इसी तरह से ही आपको कट करना है। तो चलिए फिर बनाते हैं। सबसे पहले एक चम्मच ये जीरे लिए हैं साबुत वाले और एक चम्मच ये सौंफ ली है मैंने। तो ये तो नॉर्मली सभी जगह रहती हैं। और इसके बाद ही आधा चम्मच इसमें राई के दाने लिए हैं। इन सभी को आपको गर्म करना है, बहुत ज़्यादा रोस्टेड नहीं करना है, सिर्फ आपको गर्म ही करना है। तो मैंने इनको गर्म कर दिया। जैसे ये गर्म हुए इसमें मैं ये लच्छा नारियल दो चम्मच ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास डेसिकेटेड कोकोनट हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। जैसे ही ये गर्म हुए अब मैं इनको क्रश कर लूँगी। तो एक साइड मैं इनको क्रश कर लूँगी, अगली प्रोसेस पूरी कर रही हूँ। एक साइड कढ़ाई रखी, कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डाला और इसके बाद ही एक चम्मच राई के दाने डाले। जैसे ही राई चटकने लगी थी मैं ये प्याज डाल रही हूँ। प्याज मैंने आधा लिया है और वो भी नॉर्मल कट करके डाल दिया है। तो जैसे ही प्याज का हल्का सा कलर चेंज हुआ इसमें मैं लहसुन अदरक का एक चम्मच पेस्ट डाल रही हूँ और कुछ सेकंड चलाती रहूँगी। इसके बाद ही मैं इसमें मसाले ऐड कर रही हूँ। ये सब्ज़ी बहुत झटपट बन के तैयार हो जाती है और बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। इसमें आधा चम्मच ये हल्दी का पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और एक चम्मच इसमें ये धनिए का पाउडर डाला। कुछ सेकंड इसको इसी तरह से चलाते रहें। आपको ध्यान रखना है गैस की फ्लेम स्लो ही किए रहें इस टाइम पे। और थोड़ा सा पानी डाला और ये मसाला भी रेडी हो चुका है। तो जो मैंने भिंडी और प्याज कट करके रखी है वो इसमें डाल दूँगी। बहुत ज़्यादा सरल होता है इसको बनाना और जो आप नॉर्मली एक ही तरह की भिंडी बना के तैयार करते होंगे, ये आपकी भिंडी बिल्कुल ही अलग टेस्ट में बनेगी और काफ़ी पसंद आएगी आपको। वैसे भी एक ही तरह का बनाते बनाते आप भी बोर हो जाते होंगे और सभी खाते खाते बोर हो जाते होंगे, इसीलिए कुछ अलग तो ट्राई करते ही रहना चाहिए। इसलिए आज मैं आपको बिल्कुल अलग तरीके की भिंडी की सब्ज़ी बता रही हूँ। इसमें मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया है और इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी। बहुत आसान तरीका है इसको बनाने का, लेकिन फिर भी ये काफ़ी अच्छी बनेगी और काफ़ी खिली खिली भी रहेगी। और इसके बाद ही मैं इसमें ये एक चम्मच चाट का मसाला ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास चाट मसाला ना हो, वैसे हो तो आप ज़रूर ऐड करें, ना हो तो आप इसमें पिसा हुआ अमचूर का पाउडर ऐड कर सकते हैं। और इसके बाद मैं अच्छे से मिक्स करने के बाद ही इसको थोड़ा सा ढक कर रख दूंगी, सिर्फ दो मिनट के लिए ही। दो मिनट के बाद ही अपने आप ही, ज़्यादा नहीं लेकिन सॉफ्ट हो जाती है। ये देखिए आधा चम्मच में इसमें अचार का मसाला, जो भरवा मिर्च रहती है उसी का जो अचार मसाला बन के तैयार होता है वही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। इसका काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा और ये तैयार हो चुकी है। तो लास्ट में मैं इसमें जो मसाला बना के रखा था ना, जीरे का, सौंफ का और लच्छा नारियल का, तो वो मैंने लास्ट में डाल दिया है। अब आप समझ लीजिए ये सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। इसको आपको बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है। जब आप इसको देखें, चेक करें किसी से भी, तो ये हल्की सी सॉफ्ट ही रहे, बस मैश ना हो, तो बस इतना ही आपको इसको सॉफ्ट करना है। और ये देखिए भिंडी की सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। मैंने गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है और इसके बाद मैं इसमें ये चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ और ये सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। बस लास्ट में इसमें अभी गरम मसाला नहीं डला है, लेकिन मैं आपको फिर भी दिखा रही हूँ। ये देख सकते हैं आप, देखकर ही आप समझ गए होंगे कि सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। थोड़ा सा गरम मसाले का पाउडर डाला और ये सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। अब मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। इसको आप किसी के साथ भी सर्व कर सकती हैं, पूड़ी, पराठा, रोटी, जो भी आपको पसंद आए। और इसको आप बच्चों के लिए लंच बॉक्स के लिए बना के तैयार कर सकते हैं, या फिर आपके यहाँ जब भी कोई मेहमान आ जाए तब भी आप बना के तैयार कर सकते हैं, क्योंकि ये सिर्फ तीन से चार मिनट में ही बन के तैयार हो जाती है सब्ज़ी। ये देखिए खिली खिली भिंडी की सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। ये आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको निश्चित ही पसंद आएगी। अगर आपको ये पसंद आती है तो फिर से कहूँगी, चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। कमेंट करके ये ज़रूर बताएँ कि आपको ये कैसी लगी। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरह से आपको ये सॉफ्ट भिंडी की सब्ज़ी बना के तैयार करना है। ये मैं आपको बिल्कुल पास से ही दिखा रही हूँ। तो बिल्कुल अलग तरीके से ये भिंडी की सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। ये देखिए, जब आप इस तरह से इसको चेक करेंगे तो इसी तरह से ही इसको सॉफ्ट आपको बनाना है, तभी ये बहुत ज़्यादा अच्छी बन के तैयार होगी। कोई सजेशन हो तो ज़रूर दें और पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।